हेलो, गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में हर्ष की प्रशासन व्यवस्था एवं हर्षवर्धन का मधुबन ताम्रपत्र अभिलेख है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने हर्ष की शिक्षा एवं साहित्य व्यवस्था कैसी थी और उन उसका जो सामाजिक जीवन है वह उस समय का जो सामाजिक जीवन है वह कैसा था, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ चुके हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हर्ष की प्रशासन व्यवस्था और उसका मधुबन ताम्रपत्र अभिलेख। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं हर्ष की प्रशासन व्यवस्था कैसी थी। हर्ष का प्रशासन एक विजेता तथा साम्राज्य निर्माता होने के साथ साथ हर्ष एक कुशल प्रशासक भी था। उसकी शासन व्यवस्था का पता हमें बाण के हर्षचरित एवं हुएनसांग के यात्रा विवरण के साथ साथ उसके कुछ लेखों से प्राप्त होता है। यह उल्लेखनीय है कि हर्ष ने किसी नवीन शासन प्रणाली को जन्म नहीं दिया, अपितु उसने गुप्त शासन प्रणाली को ही कुछ संशोधनों एवं परिवर्तनों के साथ अपना लिया था। यहाँ तक कि शासन के विभागों एवं कर्मचारियों के नाम भी एक समान ही दिखाई देते हैं। तो गुप्तों की शासन व्यवस्था हम पहले पढ़ चुके हैं, वीडियो आप देखिएगा। सबसे पहले जो पद आता था वो होता था सम्राट। तो हर्ष के समय में भी शासन व्यवस्था का स्वरूप राजतंत्रात्मक था। राजा अपनी दैवीय शक्ति में विश्वास करता था। वह महाराजा धीराज, परम भट्टारक, चक्रवर्ती, परमेश्वर जैसी महान उपाधियां धारण करता था। हर्षचरित में हर्षवर्धन को सभी देवताओं का सम्मिलित अवतार कहा गया है। उसकी तुलना शिव, इंद्र, यम, वरुण, कुबेर आदि से करते हुए सभी में सम्राट को श्रेष्ठ बताया गया है। उल्लेखनीय है कि मौर्य काल के बाद राजत्व में देवत्व के आरोपण की जो भावना प्रचलित हुई वह इस समय तक पूर्ण रूपेण प्रतिष्ठित हो गई थी। वह प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी अधिकारी था। सम्राट कार्यपालिका का प्रधान अध्यक्ष, न्याय का प्रधान न्यायाधीश तथा सेना का सबसे बड़ा सेनापति हुआ करता था। किंतु महान उपाधियों से युक्त एवं शक्ति संपन्न होने के बावजूद भी हर्ष निरंकुश शासक नहीं था। उसका राजत्व संबंधी आदर्श अत्यंत ऊंचा था। प्राचीन शास्त्रों के आदेशों का अनुकरण करते हुए उसने प्रजा रक्षण तथा पालन को अपना सर्वोच्च लक्ष्य बनाया था। बांसखेड़ा तथा मधुबन के दानपत्रों में हर्ष अपनी प्रजावत्सल भावनाओं को इस प्रकार व्यक्त करता है, लक्ष्मी का फल दान देने तथा दूसरों के यश की रक्षा करने में है। मनुष्य को मन, वाणी तथा कर्म से प्राणियों का हित करना चाहिए।
पुण्याचरण का यह उत्तम उपार्थ है। चंद्रगुप्त तथा अशोक की भांति हर्ष व्यक्तिगत रूप से शासन के विविध कार्यों में भाग लेता था। हुएनसांग हमें बताता है कि हर्ष का संपूर्ण दिन तीन भागों में विभक्त था। एक भाग में वह प्रशासनिक कार्य करता था तथा शेष दो भागों में धार्मिक कार्यों में व्यतीत करता था। वह अथक था और इन कार्यों के लिए दिन उसे अत्यंत छोटा पड़ता था। अपनी प्रजा की दशा को जानने के लिए हर साम्राज्य के विभिन्न भागों का दौरा करता था। ऐसे अवसरों पर उसके रहने के लिए अस्थायी आवास बनाए जाते थे, जिन्हें जयस्कंधावार कहा जाता था। बंसखेड़ा तथा मधुवन लेखों में क्रमशः वर्धमान कोटि एवं कपिथिका जय जय स्कंधावारों का उल्लेख मिलता है। एक अन्य जयस्कंधावार अचिरावती नदी के तट पर स्थित मणिता, मणितारा में था। यहीं सर्वप्रथम बाण की हर्ष से भेंट हुई थी। अब देखिएगा सामंत एवं मंत्रिपरिषद। हर्ष के अधीनस्थ शासक महाराज अथवा महासामंत कहे जाते थे। प्रशासन में सामंतों का विशिष्ट स्थान था। हर्षचरित तथा कादंबरी में विभिन्न प्रकार के सामंतों का उल्लेख मिलता है, जैसे सामंत, महासामंत, आप्त सामंत, प्रधान सामंत, शत्रु सामंत तथा प्रति सामंत। हर्षचरित के अनुसार हर्ष ने महासामंतों को अपना कर बना लिया था। बसखेड़ा तथा मधुवन के लेखों में महासामंत महाराज ईश्वरगुप्त के नाम मिलते हैं। वे समय समय पर उसके राजसभा में उपस्थित होते, विभिन्न समारोहों में भाग लेते तथा युद्धों के अवसर पर सम्राट को सैनिक सहायता देते थे। हर्षकाल तक आते आते सामंत शब्द का प्रयोग भूस्वामियों, अधीन राजाओं तथा उच्च पदाधिकारियों के लिए होने लगा था। अमात्य तथा कुमारामात्य जैसे पद भी सामंती विरुद्ध बन गए थे। ऐहोल लेख से पता चलता है कि हर्ष की सेना में बड़े बड़े सामंत सम्मिलित थे। आप्त सामंत वे थे जिन्होंने स्वेच्छा से अपने स्वामी की अधीनता मान ली थी। शत्रु सामंत अर्थ स्वतंत्र राजकुमार होते थे। प्रति सामंत का अर्थ स्पष्ट नहीं है। आर. एस. शर्मा इन्हें राजा का विरोधाभास रखने वाले अथवा अविनयी सामंत मानते हैं। देवाहूति के अनुसार इससे तात्पर्य शत्रु राजाओं के सामंत से है। इस प्रकार स्पष्ट है कि हर्षकालीन प्रशासन पहले से कहीं अधिक सामंती सम्राट को सहायता प्रदान करने के लिए एक मंत्रिपरिषद भी होती थी। मंत्री को सचिव अथवा अमात्य कहा जाता था। हर्ष के समय में भंडी उसका प्रधान सचिव था। ठीक है, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि हर्ष के समय में उसका प्रधान सचिव कौन था? भंडी। उत्तराधिकार जैसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर भी मंत्रिपरिषद की राज्य आवश्यक समझी, राय आवश्यक समझी जाती थी। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद उत्तराधिकार के प्रश्न को तय करने के लिए भंडी ने मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाई थी। उसका विदेश सचिव अवंती था।
विदेश सचिव की संज्ञा महासांधि विग्रही थी। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, महासांधि विग्रही कौन सा पद है? वह है विदेश सचिव का पद। ओके, उसी के जिम्मे युद्ध तथा शांति की घोषणा करना होता था तथा विकेंद्रित हो गया था, तथा ये जो पद है ये विकेंद्रित हो गया था। हर्षचरित से पता चलता है कि अवंती के माध्यम से ही हर्ष ने यह घोषणा करवाई थी कि समस्त शासक या तो सम्राट की दीनता स्वीकार करें या फिर युद्ध के लिए प्रस्तु-, प्रस्तुत हो जाएं। सिंहनाद उसका प्रधान सेनापति था। तो अशोक का प्रधान सेनापति कौन था? सिंहनाद। वह प्रभाकर वर्धन के समय से ही कार्यरत था। अनेक युद्धों का सफल संचालन उसने किया तथा उसकी राजभक्ति उल्लेखनीय थी। शासन में उसका अत्यंत सम्मानित स्थान था। कुंतल अश्वारोही सेना का सर्वोच्च अधिकारी तथा स्कंदगुप्त गज सेना का प्रधान था। राजस्थानीय संभवतः वायसराय अथवा गवर्नर होता था। राजस्थानीय संभवतः कौन होता था? वायसराय अथवा गवर्नर होता था। हुएनसांग के विवरण से पता चलता है कि साधारणतया मंत्रियों तथा केंद्रीय कर्मचारियों को नगद वेतन नहीं मिलता था, बल्कि उन्हें भूमि खंड दिए जाते थे, लेकिन सैनिक पदाधिकारियों को नगद वेतन मिलता था। वह लिखता है कि निजी खर्च चलाने के लिए प्रत्येक गवर्नर, मंत्री, मजिस्ट्रेट और अधिकारी को जमीन मिली हुई थी। इस प्रकार के अधिकारियों में दोसा धसा धनिकों दोसाधनिकों परमाता परमातारों और राजस्थानियों, उपरिकों तथा विषयपतियों को शामिल किया जा सकता है, जिस जिनका उल्लेख हर्ष के लेखों में मिलता है। स्पष्ट है कि अब अनुदान स्वरूप राजस्व न केवल पुरोहितों और विद्वानों को बल्कि प्रशासनिक अधिकारियों को भी दिया जाता था। इस प्रथा की पुष्टि उस काल में सिक्कों की कमी से भी होती है। प्रशासनिक विभाग तथा पदाधिकारी। प्रशासन की सुविधा के लिए हर्ष का विशाल साम्राज्य कई प्रांतों में विभाजित था, किंतु हर्षकालीन प्रांतों की संख्या का कुछ पता नहीं चलता। हर्षचरित में प्रांतीय शासक के लिए लोकपाल शब्द आया है। तो हर्षचरित में जो प्रांतीय शासक है उसके लिए लोकपाल शब्द आया है। प्रांत को भुक्ति कहा जाता था। प्रांत को क्या कहा जाता था? भुक्ति कहा जाता था। भुक्ति किसे कहा जाता था? प्रांत को। प्रत्येक भुक्ति का शासक राजस्थानीय, उपरिक अथवा राष्ट्रीय कहलाता था। मधुबन तथा बंसखेड़ा के लेखों में क्रमशः कुंडधानी तथा अंगिदीय विषयों के नाम हैं। भुक्ति का विभाजन जिलों में हुआ था, जिस जिले जिसे की संज्ञा थी, जिले की संज्ञा थी क्या? भुक्ति। विषय जिसका प्रधान विषयपति होता था। देखो भुक्ति का विभाजन है वह जिलों में हुआ और जिसे की संज्ञा थी विषय, अर्थात जिसे नहीं यहाँ पे जिला है तो जिले की संज्ञा क्या थी? विषय थी। और विषय का जो प्रधान होता था वह विषयपति होता था, ठीक है। तो जिले को विषय कहा जाता था, विषय का अर्थात जिले का जो प्रधान था वह विषयपति होता था और भुक्ति का विभाजन जिलों में हुआ था, ठीक है। विषय के अंदर कई पाठक होते थे जो आजकल की तहसीलों के बराबर होते थे। ग्राम शासन की सबसे छोटी इकाई थी, तो हर्ष के समय में ग्राम है वह शासन की सबसे छोटी इकाई थी। ग्राम शासन का प्रधान ग्रामा अक्ष पटलिक कहा जाता था। तो ग्रामा अक्ष पटलिक है वह ग्राम का प्रधान होता था। उसकी सहायता के लिए अनेक कर्णिक होते थे। <clears throat> हर्षकालीन साहित्य तथा लेखों में कुछ अन्य पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं, जैसे महतर, दोसाधन साधनिक, दोसा साधनिक, परमातार, भौगिक आदि। किंतु इनके वास्तविक अभिज्ञान के विषय में निश्चित रूप से बता सकना कठिन है। इनमें महत्तर गांव का मुखिया होता था। दोसा धसाधनिक का शाब्दिक अर्थ है कठिन कार्य को संपन्न करने वाला। कुछ लोग इसे द्वारपाल या ग्रामाध्यक्ष मानते हैं। परमातार का संबंध भूमि की पैमाइश से लगता है, जबकि भौगिक राजस्व विभाग से संबंधित कोई अधिकारी रहा होगा। हर्षचरित में लेखहारक तथा दीर्घाध्वग का उल्लेख मिलता है। ये संदेशवाहक प्रतीत होते हैं। कुमारामात्य, दूतक, दिवीर आदि का भी उल्लेख मिलता है। कुमारामात्य गुप्त प्रशासन में उच्चाधिकारियों का एक वर्ग था जो किसी भी पद पर कार्य कर सकता था। हर्षकाल में भी यही स्थिति रही होगी। दूतक प्रायः उस श्रेणी का मंत्री होता था। कभी कभी राज परिवार से संबंधित व्यक्ति भी इस पद पर रखे जाते थे। उनका मुख्य कार्य दान ग्रहीता को भूमि हस्तांतरित करवाना था। दिवीर को लेखक भी कहा जाता था। इसका पद भी अमात्य जैसा ही था। लोगों से कोई भी बेगार नहीं लिए जाते थे। हुएनसांग लिखता है कि शासन का संचालन ईमानदारी से होता था। सड़कों पर आवागमन पूर्णतया सुरक्षित नहीं था। हुएनसांग स्वयं कई बार चोर डाकुओं के चंगुल में फंस चुका था। वह लिखता है कि एक बार जब वह गंगा नदी से यात्रा कर रहा था, समुद्री डाकुओं ने उसे घेर लिया। उन्होंने उसे देवी दुर्गा की बलि देने के लिए चुना। तभी भीषण तूफान आया जिससे उसकी जान बच गई। चंद्रगुप्त मौर्य अथवा चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में ऐसी स्थिति नहीं थी। हमें पता चलता है कि फाह्यान ने सकुशल भारत का भ्रमण किया था, ठीक है। दंड विधान, तो हर्ष के समय में दंड विधान कैसा था देखिएगा। अपराधों के लिए कठोर दंड की व्यवस्था थी। राजद्रोहियों को आजीवन कारावास दिया जाता था। ऐसा पता चलता है कि बंदियों के साथ निर्दयतापूर्ण व्यवहार किया जाता था। दंड विधान गुप्त काल की अपेक्षा कठोर था।
सामाजिक नैतिकता एवं सदाचार के विरुद्ध किए गए अपराधों में नाक, कान, हाथ, पैर आदि काट लिए जाते थे। अपराधियों को देश के बाहर भी निकाल दिया जाता था। अपराधी निर्दोष सिद्ध करने के लिए अग्नि, जल, विष के द्वारा दिव्य परीक्षाएँ भी ली जाती थी। देश में शांति और व्यवस्था बनाए रखने के निमित्त पुलिस विभाग की स्थापना हुई थी। पुलिस कर्मियों को चाट या भाट कहा जाता था। दंड विधान तथा दांडिक पुलिस विभाग के अधिकारी होते थे। अब देखिएगा राजस्व। तो हर्ष का प्रशासन उदार एवं नरम था। साम्राज्य में बहुत कम कर लगाए जाते थे। हर्षकालीन ताम्रपत्रों में केवल तीन करों का उल्लेख मिलते, मिलता है। कौन कौन से वो तीन कर? भाग, हिरण्य और बलि। तो भाग यह भूमि कर था। यह राज्य की आय का प्रधान शासन था तथा प्रधान साधन था तथा कृषकों से उनकी उपज का छठवां भाग लिया जाता था। तो हर्ष के समय में कृषकों से उनकी उपज का कितना प्रतिशत भाग लिया जाता था? छठवां भाग लिया जाता था। हिरण्य हिरण्य कर नकद लिया जाता था जिसे व्यापारी देते थे। बलि बलि कर के विषय में कुछ भी पता नहीं है, ऐसा लगता है कि यह एक धार्मिक कर रहा होगा। ठीक है, व्यापारिक मार्गों, घाटों, बिक्री की वस्तुओं आदि पर भी कर लगते थे। इन करों से राज्य को पर्याप्त धन प्राप्त होता था। तुल्यमेय नामक एक कर का भी उल्लेख मिलता है, जो तोल तथा माप के अनुसार वस्तुओं पर लगाया जाता था। जुर्माने के रूप में भी धन होता था। राजकीय भूमि से जो आमदनी होती थी, उसे चार प्रकार से खर्च किया जाता था। उसका एक भाग धार्मिक और सरकारी कार्यों में, दूसरा भाग राजकीय राजकीय पदाधिकारियों के ऊपर, तीसरा भाग विद्वानों को पुरस्कार देने में तथा चौथा भाग विविध संप्रदायों को दान देने में खर्च किया जाता था। हुएनसांग हमें बताता है कि यदि किसी शहर या गाँव में कोई गड़बड़ी होती थी तो सम्राट तुरंत ही वहाँ जाता था। वर्षा ऋतु को छोड़कर शेष तीनों ऋतुओं में हर्ष एक स्थान से दूसरे स्थान का दौरा किया करता था, जहाँ लोग उससे कष्टों के विषय में बताते थे। लेखों से इस प्रकार के दो स्थानों का पता चलता है जहाँ हर्ष अपनी यात्राओं के दौरान टिका हुआ था, वर्धमान कोटि तथा कपिथिका। ठीक है, इन स्थानों से क्रमशः बंसखेड़ा तथा मधुबन के दानपत्र प्रसारित किए गए थे। अब देखिएगा हर्ष के समय में सेना। हर्षवर्धन के पास एक विशाल और संगठित सेना थी। बाण के हर्षचरित तथा हुएनसांग के विवरण से इसकी पुष्टि होती है। हर्षचरित से पता चलता है कि दिग्विजय के लिए कूच करने के समय हर्ष के सैनिकों की संख्या इतनी बड़ी थी कि अपने सामने एकत्र विशाल सैन्य समूह को देखकर वह आश्चर्यचकित रह गए। हुएनसांग के अनुसार उसकी सेना में साठ हजार हाथी तथा एक लाख घोड़े थे। पैदल सैनिकों की संख्या भी काफी बड़ी रही होगी। ठीक है, तो ये तो था हर्षवर्धन का प्रशासन। अब पढ़ते हैं हम हर्षवर्धन का मधुवन ताम्रपत्राभिलेख।
यह अभिलेख उत्तर प्रदेश के मऊ जनपद की घोसी तहसील के मधुवन नामक स्थान से प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख हर्षवर्धन से संबंधित है। इस अभिलेख की भाषा संस्कृत है तथा लिपि ब्राह्मी लिपि है। इस ताम्रपत्राभिलेख में हर्ष संवत अर्थात पच्चीस, हर्ष संवत पच्चीस अर्थात छह सौ इकतीस ईस्वी की तिथि अंकित है। मधुवन ताम्रपत्राभिलेख का हिंदी अनुवाद देखिएगा क्या लिखा हुआ है इसमें। ओम स्वास्ति नाव हाथी तथा घोड़ों से युक्त कपितिका के महान सैनिक शिविर से यह घोषणा की गई। एक महाराज नरवर्धन हुए, उनकी महिषी वज्रिणी देवी से महाराज राज्यवर्धन का जन्म हुआ, जो तत्पदानुध्यात तथा सूर्य के महान भक्त थे। उनकी महिषी अप्सरों देवी से महाराज आदित्यवर्धन पैदा हुए, जो तत्पदानुध्यात तथा सूर्य के महान भक्त थे। उनकी महिषी महासेन गुप्ता देवी से उनके एक पुत्र परम भट्टारक महाराजा धीराज परम प्रभाकर वर्धन उत्पन्न हुए। वे भी तत्पदानुध्यात तथा सूर्य के परम भक्त थे। इस महाराज प्रभाकर वर्धन का यश चारों समुद्रों को पार कर गया। उनके प्रताप तथा प्रेम के कारण दूसरे शासक उन्हें मस्तक झुकाते थे। इसी महाराज के वर्णाश्रम धर्म को प्रतिष्ठित करने के निमित्त अपना बल प्रयोग किया तथा सूर्य के समान प्रजा के दुखों का अंत किया। उनकी महिषी विमल यश वाली यशोमती देवी से परम सौगात तथा उन्हीं के समान हितकारी परम भट्टारक महाराजा धीराज राज्यवर्धन का जन्म हुआ। यह भी तत्पादानुध्यात एवं सूर्य के महान उपासक थे। उनके उज्ज्वल यश के तंतु पूरे भुवन मंडल में फैल गए। इन्होंने कुबेर, वरुण, इंद्र आदि लोकपालों का तेज वहन करते हुए सत्य और सुमार्ग से अर्जित द्रव्य, भूमि आदि याची जनों को दान कर उन्हें संतुष्ट कर दिया। इनका चरित्र अपने पूर्वजों से उन्नत था। इन्होंने देवगुप्त आदि राजाओं को एक साथ ही युद्ध में इस प्रकार पराजित कर दिया जिस प्रकार से दुष्ट घोड़ा चाबुक की मार से रोका जाता है। अपने शत्रुओं का उन्मूलन कर पृथ्वी को जीतने वाले इस राजा ने प्रजा का प्रिय करते हुए सत्य के अनुरोध से शत्रु भवन में प्राण त्याग दिए। इन्हीं के अनुज तत्पदानुध्यात शिव के महान भक्त तथा उन्हीं के समान प्राणियों पर दयावान परम भट्टारक महाराजा धीराज हर्ष ने श्रावस्ती भुक्ति में स्थित कुंडधानी विषय के सोम सोमकुंडा गांव में एकत्रित महासामंत महाराज दोसाधसाधनिक परमातार राजस्थानीय तथा कुमारामात्य उपरिक विषयपति, चाट भाट सेवक तथा निवासियों के लिए यह राजाज्ञा प्रसारित करवाई। सभी को पता हो कि सोमकुंडा नामक ग्राम जिसे वाम रथे ब्राह्मण से अपनी जाली दलील से अपने अधिकार में ले लिया था, उसके प्रमाण को रद्द करके उस ग्राम को उससे ले लिया। अपने पिता माता तथा पूज्य अग्रज के पुण्य और यश की वृद्धि के निमित्त अपनी सीमा तक फैले इस गांव को उसकी समस्त आय के साथ समस्त भारों से मुक्त तथा अपने विषय से अलग करते हुए जब तक चंद्र, सूर्य और पृथ्वी स्थित रहें तब तक भूछिद्र न्याय के अनुसार सार्व सार्वणि गोत्रीय सामवेदी भट्टा स्वामी तथा विष्णु वृद्धि गोत्रीय ऋग्वेदी भट्ट शिव देवी शिवदेव स्वामी को अग्रहार के रूप में मैंने दान दे दिया। ऐसा जानकर आप सब इसे स्वीकार करें तथा राजा की आज्ञा का पालन करते हुए तुल्य में भाग भोग कर सुवर्ण आदि इन्हीं को देकर इनकी संख्या सेवा में रत रहें। हमारे कुल से संबंध का दावा करने वाले दूसरे अन्य लोग भी इस दान का अनुमोदन करें। लक्ष्मी जो जल के बुलबुले तथा विद्युत के समान चंचला है का फल दान देने तथा दूसरों का हित करने में है। मन, वाणी तथा कर्म से प्राणी मात्र का हित करना चाहिए। इसे हर्ष ने पुण्यार्जन का सर्वश्रेष्ठ उपाय कहा है। इस विषय में महाप्रमातार महासामंत श्री स्कंदगुप्त दूतक हैं तथा महाअक्षपटल कार्यालय कार्यालय में सामंत महाराज ईश्वरगुप्त की आज्ञा से गुर्जर द्वारा इसे लिखा गया है। मार्ग मार्गशीर्षवदी संवत दो सौ इक्यावन मेरे महाराजा धीराज श्री हर्ष के हस्ताक्षर से। ठीक है, तो देखिएगा हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और इसी प्रकार से बने रहें YouTube channel India old age पे।